तो एपिसोड 86 की शुरुआत अयान से होती है। वो अपने मोबाइल में बार बार लायला और एमरे की फ़ोटो देखती है और टेंशन लेती है। इतने में ही आयसुन अपनी दुकान से बाहर निकलकर अयान से पूछती है, तो कब हो रही है लायला और ओस्मान की सगाई? मुझे मुजो से पता चला कि वो सगाई कर रहे हैं। तो अयान कहती है, अरे आंटी ऐसा कुछ नहीं है, लायला मेरे भाई की बचपन की दोस्त है। तो नीलो कहती है, अरे दोस्त हुआ तो क्या हुआ, मेरा पति भी मुझे चाय पर ले गया था और आज देखो हमारे तीन बच्चे हैं। तो अयान कहती है, नहीं वो सिर्फ दोस्त है, मैं चलती हूँ। ऐसा कहकर अयान वहाँ से चली जाती है। तो आयसुन कहती है, ज़रूर मिल्की बे को इस बारे में पता होगा, मैं अभी पूछ कर आती हूँ। फिर सीन मिल्की वे पर शिफ्ट होता है। वो दुकान की सफाई कर रही होती है। उतने में ही वहाँ आयसुन आ जाती है और कहती है, गुड मॉर्निंग मेरी पड़ोसन, मैं यहाँ तुम्हें कॉन्ग्रेचुलेट करने आई हूँ। तो मिल्की वे कहती है, किस लिए? तो आयसुन कहती है, लो ये भी तुम्हें पता नहीं है, ओस्मान और लायला प्यार में है, तो कब है एंगेजमेंट और शादी? वैसे तुम्हें मानना पड़ेगा, ओस्मान जब तक एक कसाई था तब तक तो तुमने उसके तरफ ध्यान नहीं दिया और वो जैसे ही फेमस हुआ तुमने उसे लपक कर पकड़ लिया। तो मिल्की वे कहती है, बहुत हुआ आज तेरा, मैं तो तेरे आज छोटे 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 टुकड़े कर दूंगी। तो आयसुन कहती है, तुम तो हो ही शैतानी खोपड़ी। तो मिल्की वे कहती है, तू जा रही है या मैं तेरा सिर फोड़ दूं? फिर सीन लायला और एमरे पर शिफ्ट होता है, जहां लायला एमरे से कहती है, Sanem मेरा फ़ोन नहीं उठा रही है, आप ही मिस्टर जान को फ़ोन लगाकर कह दो कि मुझे अर्जेंटली Sanem से मिलना है। तो एमरे कहता है, ठीक है मैं कॉल करता हूँ। पर एमरे जैसे ही कॉल करता है जान भी उसका फ़ोन नहीं उठाता है। इसलिए एमरे कहता है, वो दोनों ज़रूर माउंटेन हाउस पर होंगे, चलो हम चलते हैं। फिर सीन ओस्मान और अयहान पर शिफ्ट होता है, जहां ओस्मान अयहान से कहता है, मैं हेयर ड्रेसर के पास गया था, मैंने एक फाइव स्टार रेस्टोरेंट में टेबल भी बुक कर लिया है, अगर आज शाम लैला अवेलेबल रही तो हम रेस्टोरेंट चलेंगे और मैं उसे ये नेकलेस गिफ्ट दूंगा। तो ये सब सुनकर अयान दंग रह जाती है और उसे बहुत बुरा फील होता है कि जब ओस्मान को हकीकत पता चलेगी तब क्या होगा। फिर सीन लायला और एमरे पर शिफ्ट होता है, जहां लायला एमरे से कहती है, कहीं हमें लेट ना हो जाए। तो एमरे कहता है, डोंट वरी, कुछ नहीं होगा। इतने में ही एमरे को आइलिन का फ़ोन आता है, तो वो फ़ोन नहीं उठाता है। तो लायला कहती है, उठा लीजिए, अर्जेंट होगा। तो एमरे फ़ोन उठा लेता है और आइलीन फ़ोन पर एमरे से कहती है, तुम्हारी माँ चाहती है कि हम दोनों आज शाम डिनर पर चले, तो रिजर्वेशन कर लो। तो एमरे कहता है, मुझे तुम्हारे साथ डिनर पर नहीं चलना है, अब फ़ोन रखो जल्दी से। तो आइलीन फ़ोन रख देती है। फिर सीन मिल्की वे पर शिफ्ट होता है, जहाँ मिल्की वे को आयसुन की बातें खटक रही होती है, इसलिए वो लायला को फ़ोन करके पूछती है, मुझे सच सच बताओ तुम्हारे और उस्मान के बीच में क्या चल रहा है? तो लायला कहती है, हाँ हमारे बीच कुछ स्पेशल है, हम डेट कर रहे हैं मॉम। तो मिल्की वे कहती है, आज रात मुझे तुमसे बात करनी है। तो लायला कहती है, ठीक है मॉम। ऐसा कहकर लायला फ़ोन रख देती है। तो एमरे लायला से कहता है, तुम ओस्मान को डेट कर रही हो? तो लायला कहती है, it's none of your business mister Emre, हमें अभी सिर्फ Sanem और जान पर फोकस करना चाहिए। तो एमरे कहता है, ठीक है। फिर सीन Sanem और जान पर शिफ्ट होता है, जहां Sanem जान से कहती है, जान मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। तो जान कहता है, मैं जानता हूँ Sanem, एक्चुअली तुम इन सब में इन्वॉल्व मत हो, मेरी मॉम के साथ मेरा जो कुछ भी हुआ है उसे मैं खुद ही सॉल्व कर लूँगा। तो Sanem कहती है, ओके जान। फिर Sanem जैसे ही कार से उतरती है, वो माउंटेन हाउस को सजा धजा देखकर खुश हो जाती है। वो जान से कहती है, ये फूलों की खुशबू कितनी खूबसूरत है जान। तो जान कहता है, तुम्हारी खुशबू से ज़्यादा खूबसूरत नहीं है मेरी Sanem, तुम कभी मुझसे बोर तो नहीं होगी ना? तो Sanem कहती है, नहीं कभी नहीं। तो जान Sanem से कहता है, Sanem जानती हो इजिप्शियंस का ऐसा मानना था कि हमारे हाथों की वेन सीधे हमारे दिल की वेन से जुड़ी होती है। हालांकि साइंस इस बात को नहीं मानता, पर लवर्स आज भी इस बात को मानते हैं, इसलिए वो रिंग इस फिंगर में पहनाते हैं और सारा ज़माना इसे सदियों से फॉलो करते आया है। ऐसा कहकर जान Sanem को प्रपोज करने के लिए अपने जेब से रिंग निकालता है। तो Sanem कहती है, जान ये तो वही वाइट मून स्टोन है, मैंने उसे तोड़ दिया था, आपने उससे ये रिंग बना ली। तो जान कहता है, Sanem मेरा मून स्टोन तुम हो, तुमसे मिलने के बाद मैं एक अलग इंसान बना, तुमसे मिलने के बाद मैं ब्रेव बना, स्ट्रॉन्ग बना। मैंने पहली बार अपने दिल की धड़कन को फील किया है Sanem. मैं चाहता हूँ कि हम यूं ही हमेशा साथ रहे, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? तो Sanem ये सब सुनकर वो कुछ नहीं कह पाती है। वो हाँ तो कहना चाहती है, पर वो अपने ही सवालों में उलझ जाती है जो उसका दिल उससे पूछ रहा है। तो जान कहता है, क्या हुआ Sanem, तुम मुझे कुछ बताओगी नहीं? तुम्हारी हाँ है या ना? तो Sanem कहती है, जान मैं एक्सेप्ट करना चाहती हूँ, पर पर मैं एक्सेप्ट नहीं कर सकती। तो जान कहता है, क्या मतलब है Sanem, क्या तुम मुझे नहीं बोल रही हो? तो Sanem कहती है, नहीं मेरी तरफ से हाँ है, पर मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ जान। वो एक्चुअली मैं इतने में ही वहाँ लायला आ जाती है। तो लायला को देखकर जान कहता है, क्या हुआ लायला, तुम यहाँ पर कैसे आई? तो लायला कहती है, मिस्टर एमरे मुझे यहाँ पर लाए हैं। तो Sanem कहती है, क्या हुआ लायला? तो लायला कहती है, Sanem मॉम की तबीयत बहुत ख़राब हो गई है, जल्दी से घर चलो। तो जान कहता है, चलो घर पर चलते हैं Sanem, मैं तुम्हें ड्रॉप कर देता हूँ। तो लायला कहती है, नहीं मिस्टर जान, वो एक्चुअली मॉम डैड के बीच आपको लेकर ही फाइट हुई थी, इसलिए आप नहीं आ सकते, हम मिस्टर एमरे के साथ चले जाएंगे। तो जान कहता है, ओके तुम लोग जाओ। तो Sanem कहती है, जान क्या मैं जाऊँ मिस्टर एमरे के साथ? तो जान कहता है, हाँ जाओ। फिर लायला Sanem को लेकर कार में जाती है। तो Sanem कहती है, क्या हुआ मॉम को, वो ठीक तो है ना? तो लायला कहती है, Sanem डरो मत, मॉम को कुछ नहीं हुआ है, पहले तुम बताओ कि तुमने जान को कुछ बताया है या नहीं? तो Sanem कहती है, नहीं मैं मिस्टर जान को बताने ही वाली थी, पर तुम आ गई। तो एमरे कहता है, Sanem मुझे सब पता है, मैंने तुम्हें फैब्रिक के कंपनी से निकलते हुए देख लिया था, तुमने अगर उसे कुछ बताया तो वो तुम्हें छोड़कर इस बार चला जाएगा। तो Sanem कहती है, नहीं दीदी, मैं उनके बिना कैसे जी पाऊंगी, पर मुझे उन्हें सब बताना होगा। तो एमरे कहता है, मैं समझता हूँ तुम्हारी सिचुएशन को Sanem, मैं इन हालातों से गुजर चुका हूँ। तो Sanem कहती है, उन्होंने आज मुझे प्रपोज किया पर मैं कुछ भी नहीं बोल पाई, मैंने उन्हें मना कर दिया। तो लायला कहती है, क्या तुमने उनको रिजेक्ट कर दिया? तो Sanem कहती है, हाँ मैं उनसे झूठ के बिना पर शादी नहीं कर सकती, मैं उन्हें धोखा नहीं दे सकती, लेकिन उन्हें सही Sanem अभी तक पता नहीं है। जब वो मुझे जान जाएंगे ना तब वो मुझे कभी छोड़कर नहीं जाएंगे। फिर सीन जान पर शिफ्ट होता है। उसे कुछ समझ में ही नहीं आता है कि मैंने ऐसी क्या गलती कर दी जो Sanem ने मुझे इनकार कर दिया। फिर सीन ऑफिस में शिफ्ट होता है, जहां गुलीज सबसे कहती है कि पता है मुझे लगता है कि मिस डेरन को आइलिन से रिप्लेस करने वाली है हुमा। तो ये सब जे जे सुन लेता है और फिर डेरन भी। तो गुलिस की तो बोलती ही बंद हो जाती है। फिर सीन Sanem, एमरे और लायला पर शिफ्ट होता है, जहां Sanem रोते रोते कहती है, जान का चेहरा मेरी आंखों से हट ही नहीं रहा है, मैंने उन्हें हर्ट किया है, उनका दिल तोड़ दिया है मैंने। तो लायला कहती है, तुम उन्हें फ़ोन लगा लो चलो। तो Sanem जान को फ़ोन लगाकर कहती है, हाँ जान कैसे है आप, मॉम की तबीयत ठीक है? तो जान कहता है, ठीक है Sanem, तुम उनका ख्याल रखना। ऐसा कहकर जान फ़ोन कट कर देता है। तो Sanem कार में से रोते रोते उतर जाती है और लायला भी उसे संभालने के लिए उसके पीछे पीछे भागती है। फिर सीन एमरी पर शिफ्ट होता है। उसे हुमा का कॉल आता है आज रात के डिनर के लिए। तो एमरी कहता है, मैं तो आ जाऊंगा मॉम, पर जान का आना मुश्किल है। तो हुमा कहती है, क्यों, क्या हुआ? तो एमरी कहता है, उसके और Sanem के बीच आर्ग्यूमेंट हो गई है। तो हुमा कहती है, हाँ ये तो होना ही था, ये ज़रूर शादी को लेकर हुआ होगा। तो एमरे कहता है, हाँ मॉम, पर आप जो सोच रही है ये वैसा नहीं है। दरअसल जान ने Sanem को प्रपोज किया और Sanem ने उसे मना कर दिया। तो हुमा कहती है, क्या क्या कहा तुमने? यकीन नहीं हो रहा है कि Sanem ने ऐसा किया है। ठीक है, मैं फ़ोन रखती हूँ। ऐसा कहकर हुमा फ़ोन कट कर देती है और आइलिन से कहती है, Sanem ने जान का प्रपोजल रिजेक्ट कर दिया। तो आइलिन कहती है, इम्पॉसिबल, ये कैसे हो सकता है, Sanem तो सच में मिस्ट्री है। तो हुमा कहती है, हाँ वो एक अमेजिंग मिस्ट्री है, मुझे ये पता लगाना ही होगा कि Sanem ने आखिर ऐसा क्यों किया, इसलिए मैं घर जा रही हूँ। फिर हुमा के जाते ही आइलिन फैब्रिक को फ़ोन लगाती है और कहती है, मेरे पास तुम्हारे लिए एक गुड न्यूज़ है, Sanem ने जान का प्रपोजल रिजेक्ट कर दिया। तो फैब्रिक कहता है, ये कैसे हो सकता है, वो तो उसे पागलों वाला प्यार करती है, ज़रूर ये उसने परफ्यूम का सच छिपाने के गिल्ट में किया होगा। जहाँ तक मैं Sanem को जानता हूँ, वो जल्द ही जान को परफ्यूम वाला सच बता देगी। इसीलिए आलिन, मुझे रेड मार्ट कंपेन की सारी इंफॉर्मेशन आज ही चाहिए, समझी तुम? ऐसा कहकर फैब्री फ़ोन कट कर देता है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। जान उसे कॉल करके पूछता है, मॉम कैसी है अब? तो Sanem कहती है, वो ठीक है। तो जान कहता है, गुड, अब हम बात कर सकते हैं, है ना Sanem? मैं तुम्हारा एक्सप्लेनेशन सुनने के लिए बेताब हूँ जो तुम मुझे माउंटेन हाउस पर देना चाहती थी। तो क्या वजह थी Sanem? तो Sanem लायला से कहती है, वो एक्सप्लेनेशन मांग रहे हैं, मैं उनसे क्या कहूँ? तो लायला कहती है, उन्हें फैब्रिक के बारे में मत बताना Sanem. फिर सीन आइलिन पर शिफ्ट होता है, जहाँ वो ऑफिस में सबसे पूछती है, रेड मार्ट का कंपेन कौन डिज़ाइन कर रहा है? तो गुलिस कहती है, हमें नहीं पता। तो आइलिन पूरे स्टाफ पर ज़ोर से चिल्लाती है। तो एक एम्प्लॉय उसे बता देती है कि Sanem आर्काइव रूम में इस कंपेन पर काम कर रही थी। फिर आइलिन के जाते ही गुलिस बहुत स्ट्रेस हो जाती है, इसलिए जेजे उसे एक ब्राउच देता है। तो गुलिस खुश होकर जेजे को कहती है, पता है आइलिन फिर से एमरे के पीछे पड़ गई है। तो जेजे कहता है, ये नहीं हो सकता क्योंकि एमरे तो ले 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 के साथ है। मेरा मतलब है कि वो ले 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 गाना गा रहा था। ऐसा कहकर जेजे वहाँ से भाग जाता है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो जान से मिलने चली जाती है तो मिल्की बे लायला से पूछती है, तुम्हारा ओस्मान के साथ क्या चल रहा है? हाँ। तो लायला कहती है, मॉम हम रिलेशनशिप में नहीं है। तो मिल्की वे कहती है, ये सब तुम्हारे उस बॉस की वजह से हुआ है ना? वैसे अगर मुझे पूछा जाए तो मुझे ओस्मान बहुत ही पसंद है, वो अच्छा लड़का है। तो लायला कहती है, हाँ माँ, उसी ने मुझे अपनी दिल की फीलिंग्स बताई थी, पर ये सब मेरे लिए बहुत ही नया है, मुझे थोड़ा वक्त लगेगा। तो मिल्की वे कहती है, सुनो लायला, ओस्मान एक अच्छा बच्चा है, अगर तुम्हारे अंदर उसके लिए फीलिंग्स नहीं है तो उसके साथ बाहर जाना बंद कर दो तुम तुम उसका दिल मत दुखाना, समझी तुम? ऐसा कहकर मिल्की वे वहाँ से चली जाती है। इतने में ही ओस्मान का कॉल आता है। वो लायला को साथ रेस्टोरेंट में चलने के लिए कहता है तो लायला मना कर देती है ये कहकर कि मैं बिज़ी हूँ। फिर सीन Sanem और जान पर शिफ्ट होता है, जहाँ जान Sanem से पूछता है, क्या हुआ Sanem, तुमने मुझे मना क्यों किया था? हाँ। तो Sanem कहती है, जान वो एक्चुअली हुआ ये था कि हमारा मोहल्ला, मेरे पेरेंट्स, आपके पेरेंट्स सब इस रिश्ते के खिलाफ है। तो जान कहता है, हमने इस बारे में पहले भी बात की है ना Sanem? तो Sanem कहती है, हाँ जान, पर इस बार आपकी मॉम आ गई है, वो मुझे पसंद नहीं करती है, हमारी मुलाकात सही से नहीं हुई थी। तो जान कहता है, क्या मेरी मॉम से तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है Sanem? ये बातें बीच में लाकर कोई फ़ायदा नहीं है, और मुझे तो अब लगता है कि तुम सिर्फ बहाने दे रही हो, तुम्हारे अंदर वो फीलिंग्स नहीं है जो मैं तुम्हारे लिए फील करता हूँ। तो Sanem कहती है, नहीं जान, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। तो जान कहता है, फिर तो तुम्हें सोचना होगा कि तुम्हें क्या फैसला लेना है, मैं अब और इंतज़ार नहीं कर सकता, फैसला तुम्हारे हाथों में है Sanem. फिर से आइलिन पर शिफ्ट होता है। वो आर्काइव रूम में आती है तो Sanem के डायरी में उसे बी रिमेम्बर्ड स्लोगन दिख जाता है। फिर वो Sanem के लैपटॉप से पेन ड्राइव लगाकर सारी डिटेल्स कॉपी कर लेती है। इतने में ही वहाँ जेजे आ जाता है तो बॉस की हैसियत से आइलिन उसे वहाँ से हकाल देती है। फिर आइलिन जैसे ही बाहर आती है तो डेरेन उसे कहती है, क्या हुआ, तुम मेरे एम्प्लॉयज़ पर चिल्ला क्यों रही थी? हाँ। तो आइलिन डेरेन को बातों में उलझा कर कहती है, डेरेन तुम क्यों इतना उछल रही हो? हाँ, इस कैंपेन की मैनेजर तो Sanem है ना? तो डेरन कहती है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है, अभी ये डिसाइड नहीं हुआ है। तो आइलिन कहती है, अच्छा तो मुझे इस कैंपेन के लिए कोई स्लोगन बताओ तुम। तो डेरन कहती है, मेरे पास कोई स्लोगन नहीं है और रहता भी तो भी मैं तुम्हें थोड़ी ना बताती। तो आइलिन कहती है, ओके डेरन मत बताओ, पर मेरे पास एक स्लोगन है जो तुम्हारे काम आ सकता है और वो स्लोगन है बी रिमेंबर्ड। तो डेरन कहती है, बी रिमेंबर्ड अच्छा लग रहा है। फिर डेरन ये स्लोगन लिख लेती है। फिर सीन ओस्मान पर शिफ्ट होता है, जहां ओस्मान लायला के लिए कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड हो रहा होता है। तो अयान उसे एमरे और लायला वाली फ़ोटो बता देती है और कहती है, भाई ये आपको और एमरे को डबल डेट कर रही है। तो उस्मान कहता है, ये फ़ोटो पुरानी भी तो हो सकती है ना, वो ऐसा क्यों करेगी? अयान, उसी ने मुझे कहा था कि वो अब एमरे की शक्ल तक नहीं देखना चाहती है। तो अयान कहती है, आज सुबह ही जेजे ने ये फ़ोटो क्लिक की है, वो लड़की चीटर है भाई, वो आपको डिज़र्व नहीं करती है। तो ये सब सुनकर ओस्मान का दिल टूट जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। तो अब आगे क्या होगा? क्या जान Sanem से नाराज़ होकर शहर छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चला जाएगा? आगे क्या होगा जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल deewane hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।